सो हेलो नमस्कार दोस्तों, कल आप लोग का एग्ज़ाम कैसे गया? मैथ का एग्ज़ाम आप लोग नीचे जो है comment कर दीजिए कि आप लोग का मैथ का एग्ज़ाम कैसे गया। बहुत सारे स्टूडेंट का बहुत अच्छा गया और बहुत सारे स्टूडेंट का ख़राब भी गया होगा। जो सब पढ़े लिखे नहीं होंगे उन सब का ख़राब भी हो गया होगा। दोस्तों आज के इस video में हम लोग साइंस का मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव लेकर आए हैं, जिसमें से बहुत सारा ऑब्जेक्टिव आज के एग्जाम में आप लोग को देखने के मिल जाएगा। फर्स्ट एवं सेकेंड सिटिंग दोनों के लिए मैं बता रहा हूँ, सेकेंड सिटिंग वाले को लिए भी जो है बता रहा हूँ। दोस्तों इनमें से बहुत सारा क्वेश्चन आप लोग को जो है सीधे एग्जाम में पूछ दिया जाएगा, इसलिए जो है आप लोग जल्दी जल्दी से जो है सारा क्वेश्चन को पढ़ लीजिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। दोस्तों video स्टार्ट होने से पहले मैं बता दूं, आप लोग जो है जैसे ही एग्जाम खत्म होता है, फर्स्ट सेकंड फर्स्ट सिटिंग या सेकंड सिटिंग कोई भी एग्जाम हो जैसे ही खत्म होता है, आप लोग जो है इस नंबर को नोट कर लीजिए और इस नंबर पर क्वेश्चन सेंड कर दीजिएगा, जिससे क्या होगा मैं आंसर की बना दूंगा। दोस्तों कल को, कोई किसी ने भी जो है यह इस नंबर पे जो है मैं, मतलब फोटो नहीं भेजा था, यानी कि क्वेश्चन नहीं भेजा था, इसलिए मैं जो है कल मैथ का आंसर की नहीं बना पाया। दोस्तों आज आप लोगों से हाथ जोड़कर निवेदन करता हूं कि आप लोग जो है इस नंबर पे क्वेश्चन जरूर भेज दीजिएगा। दोस्तों क्वेश्चन भेज दीजिएगा। तो चलिए आज का video स्टार्ट करते हैं। आज के इस video में हम लोग अस्सी ऑब्जेक्टिव करेंगे, जिसमें से दस से पंद्रह ऑब्जेक्टिव, बीस ऑब्जेक्टिव ऐसा मिलेगा जो आप लोग के सीधे एग्जाम में पूछ दिए जाएंगे। तो दोस्तों हमारा पहला ऑब्जेक्टिव कहता है किस जीव में किस जीव में हीमोग्लोबिन नहीं पाई जाती है। तो दोस्तों किस जीव में हीमोग्लोबिन नहीं पाई जाती है? मक्खी में। बी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। दोस्तों मक्खी में हीमोग्लोबिन नहीं पाई जाती है। अगला क्वेश्चन कहता है हीमोग्लोबिन की कमी से कौन सा रोग हो जाता है? तो दोस्तों हीमोग्लोबिन की कमी से कौन सा रोग हो जाता है? एनीमिया हो जाता है। क्या हो जाता है दोस्तों? एनीमिया हो जाता है। सी बिल्कुल इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। मनुष्य के आहार नाल में अवशेषी अंग है। तो मनुष्य के आहार नाल में कौन सा अवशेषी अंग है दोस्तों? अपेंडिक्स। क्या हो जाएगा? अपेंडिक्स जो है बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, इसका सही उत्तर हो जाएगा अपेंडिक्स। निम्नांकित में कौन ट्रिप्सिन एंजाइम का कार्य है? ट्रिप्सिन एंजाइम का कार्य पूछा जा रहा है दोस्तों, इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? प्रोटीन का पाचन। प्रोटीन का पाचन करना ट्रिप्सिन का काम होता है। अगला क्वेश्चन कहता है मुख गुहा में मुख गुहा में आहार का कौन सा भाग का पाचन होता है? कौन सा भाग का पाचन होता है दोस्तों? कौन सा भाग का होता है? यह होता है कार्बोहाइड्रेट का होता है। किसका होता है? कार्बोहाइड्रेट का। अगला क्वेश्चन कहता है ऑक्सीजन का वाहक कौन है? तो दोस्तों ऑक्सीजन का वाहक पूछा जा रहा है, तो ऑक्सीजन का वाहक कौन है दोस्तों? आरबीसी जो है ऑक्सीजन का वाहक होता है। क्या हो जाएगा? आरबीसी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसके पूछने का भी चांसेस बहुत ज़्यादा है। अगला क्वेश्चन दोस्तों फर्स्ट एवं सेकंड सिटिंग दोनों के लिए मैं बता रहा हूँ। रक्त में शर्करा का स्तर नियंत्रित करता है। तो दोस्तों रक्त में शर्करा का स्तर कौन नियंत्रित करता है? दोस्तों यह नियंत्रित करता है इंसुलिन। कौन नियंत्रित करता है? इंसुलिन। बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा इंसुलिन। मानव शरीर में मानव शरीर में सबसे लंबी कोशिका कौन सी है? दोस्तों मानव शरीर में सबसे लंबी कोशिका कौन सी है? दोस्तों एम भी क्वेश्चन है, इसके पूछने का चांसेस जो है सत्तर परसेंट है। दोस्तों यहाँ पे पूछा जा रहा है मानव शरीर में सबसे लंबी कोशिका है, तो कौन सी कोशिका दोस्तों? तंत्रिका कोशिका जो है सबसे लंबी कोशिका है। तो सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा तंत्रिका कोशिका।
अगला क्वेश्चन कहता है निम्नांकित में कौन प्राकृतिक सूचक है? प्राकृतिक सूचक के बारे में पूछा जा रहा है दोस्तों। हल्दी जो है इसमें से प्राकृतिक सूचक है, ये इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। और यह भी वीवीआई क्वेश्चन है। जितने में मैं वीवीआई बता रहा हूँ उसका सत्तर परसेंट एग्जाम में आने का चांस है। आज के एग्जाम में जो है सत्तर परसेंट आने का चांसेस है दोस्तों। इसलिए जो है आप लोग सारे क्वेश्चन पर जो, जो जिस चीज़ में मैं वीवीआई लगा देता हूँ उस उस पर ध्यान दीजिएगा। हालांकि सारा क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, बट जो जिस चीज़ में वीवीआई लगा देता हूँ उसका सत्तर परसेंट हो जाता है पूछने का चांस। ओ एच अभिक्रियाशील मूलक वाले यौगिक का नाम क्या है दोस्तों? ओ एच जिसमें लगा रहता है उसके यौगिक का नाम क्या है दोस्तों? उस यौगिक को कहते हैं हम लोग एल्कोहल कहते हैं। क्या कहते हैं? एल्कोहल। एल्कोहल बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन कहता है कैल्शियम, कैल्शियम कार्बाइड जल के साथ अभिक्रिया करके क्या देता है दोस्तों? कैल्शियम कार्बाइड क्या देता है? एथाइन देता है। क्या देता है? एथाइन। ध्यान रखना है, डी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। आंसर की सबसे पहले पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और जो मैंने शुरू में नंबर दिया उस पर जरूर आप लोग भेज दीजिएगा। ओजोन के एक अणु में ऑक्सीजन के परमाणुओं की संख्या कितनी होती है दोस्तों? ओजोन के एक अणु में ऑक्सीजन के परमाणुओं की संख्या कितनी होती है दोस्तों? ध्यान रखना, ओजोन में कितनी होती है? तीन होती है। क्या होती है? ओ थ्री कहा जाता है ओजोन को दोस्तों। ओ थ्री यानी कि तीन जो है परमाणु की संख्या रहती है। कमरे के ताप पर, कमरे के ताप, ताप पर द्रव अवस्था में रहने वाली धातु कौन सी है? तो कौन सी धातु है जो द्रव अवस्था में रहती है? पारा। कौन सी होगा जाएगा? पारा। भी भी क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन कहता है सरलतम हाइड्रोकार्बन है। सरलतम हाइड्रोकार्बन कौन सा है दोस्तों? मीथेन जो है सरलतम हाइड्रोकार्बन है। कौन सा? मीथेन सरलतम हाइड्रोकार्बन है। निम्नांकित में कौन क्षारीय ऑक्साइड है? निम्नांकित में कौन क्षारीय ऑक्साइड है? तो कौन सा क्षारीय ऑक्साइड है? एन ए टू ओ। क्या हो जाएगा? एन ए टू ओ। ध्यान रखना है एन ए टू ओ। अगला क्वेश्चन कहता है, और आज के क्वेश्चन में आप लोग फोर क्या जरूर आइएगा दोस्तों, पूरा क्वेश्चन को बना दीजिएगा। कल जैसे आप लोग का एग्जाम गया, अगर आज भी अच्छा आता है तो आप लोग का अच्छा खासा मार्क आ जाएगा दोस्तों। बैंकिंग सोडा, बैंकिंग पाउडर एक मिश्रण है, तो किस किस का मिश्रण है दोस्तों? यह जो है N A S C O three एवं टार्टरिक अम्ल का मिश्रण है। क्या हो जाएगा? डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, N A S C O three एवं टार्टरिक अम्ल का। अगला क्वेश्चन कहता है प्रकाश के परावर्तन के कितने नियम होते हैं दोस्तों? परावर्तन पूछे या अपवर्तन, दो ही नियम होते हैं, आप लोग को ध्यान रखना है। परावर्तन या अपवर्तन दोनों में से कोई भी पूछ सकता है और यह मोस्ट भी क्वेश्चन है, यह हर एक साल लगभग पूछे ही जाते हैं, इस साल भी पूछने के चांसेस बहुत ज़्यादा है दोस्तों। अपवर्तन रहे या परावर्तन, दो ही मार के आना है आप लोग को। इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? बी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन कहता है अवतल लेंस का आवर्धन होता है। तो दोस्तों अवतल लेंस का आवर्धन कैसा होता है? वी बाई यू से हम लोग डिनोट करते हैं। किससे? वी बाई यू से, जिसमें वी बाई यू लिखा रहेगा वही करेक्ट आंसर हो जाएगा। दर्पण सूत्र पूछा जा रहा है दोस्तों, दर्पण सूत्र आप लोग याद किए होंगे। दर्पण सूत्र क्या होता है? One by V, one by V plus one by U बराबर वन बाई एफ। क्या होता है? One by V plus one by U बराबर वन बाई एफ। दोस्तों कहाँ पे दिया गया है? दोस्तों ए में दिया गया है, ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसके बाद अगला क्वेश्चन क्या कहा जा रहा है?
टिंडल प्रभाव प्रदर्शित करता है। टिंडल प्रभाव क्या प्रदर्शित करता है दोस्तों? यह जो है प्रकाश का प्रकीर्णन प्रदर्शित करता है। दोस्तों डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, प्रकाश का परिकरण परिकिरणन। कौन सा लेंस, कौन सा लेंस हवा में हवा में अभिसारी लेंस भी कहलाता है? दोस्तों कौन सा लेंस हवा में अभिसारी लेंस भी कहलाता है? उत्तल लेंस। कौन सा लेंस? उत्तल लेंस। अगला क्वेश्चन कहता है, अगला क्वेश्चन उत्तल में, उत्तल दर्पण में प्रतिबिंब बनता है। दोस्तों उत्तल दर्पण में कैसा प्रतिबिंब बनता है? आभासी प्रतिबिंब बनता है। कैसा प्रतिबिंब? आभासी प्रतिबिंब बनता है। प्रकाशिक, प्रकाशिक माध्यम कितने प्रकार के होते हैं? प्रकाशिक माध्यम बिल्कुल तीन प्रकार के होते हैं। कितने प्रकार के होते हैं? तीन प्रकार के होते हैं। डायनेमो, डायनेमो परिवर्तित करता है। डायनेमो किसको किस, किस ऊर्जा को किस ऊर्जा में परिवर्तित करता है? दोस्तों डायनामो जो है यांत्रिक ऊर्जा को जो है विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है। क्या करता है? यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है। दोस्तों बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन मिल जाएगा जो सीधे आप लोग को एग्जाम में छप गए होंगे। दोस्तों आप लोग को पूरा क्वेश्चन जरूर बना के आना है। निम्न में कौन सा पदार्थ लेंस के लिए प्रयुक्त नहीं किया जाता है? दोस्तों कौन सा पदार्थ लेंस के लिए प्रयुक्त नहीं किया जाता है? तो ध्यान रखना है पीतल का जो है उपयोग नहीं होता है लेंस बनाने के लिए। किसका? पीतल का। दोस्तों सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा पीतल। निम्न में, निम्न में कौन सा संख्या प्रकाश का अपवर्तन के नियम के लिए सही है? तो दोस्तों प्रकाश का परावर्तन पूछे या अपवर्तन, दो ही नियम होता है। मैंने आप लोग को पहले ही बताया और पहले भी यह क्वेश्चन पूछा गया है और यह क्वेश्चन यहाँ नीचे भी पूछा गया है। दोस्तों अपवर्तन रहे या परावर्तन, दो ही होगा बिल्कुल करेक्ट आंसर। अगला क्वेश्चन क्या कहता है? अगला क्वेश्चन कहता है किसी वस्तु का, दोस्तों क्या कहता है अगला क्वेश्चन यही कहता है किसी वस्तु का प्रतिबिंब आंख के जिस भाग पर बनता है वह भाग क्या कहलाता है? वह भाग क्या कहलाता है? रेटिना कहलाता है। क्या कहलाता है? रेटिना कहलाता है। अगला क्वेश्चन कहता है किसी माध्यम के अपवर्तनांक का मान क्या होता है? तो दोस्तों सूत्र आप लोग पढ़े होइएगा, म्यू बराबर क्या पढ़े हैं? Sine i by sine r. क्या पढ़े हैं? Sine i by sine r. तो sine i by sine r कहाँ लिखा हुआ है दोस्तों? यहाँ यह जो है लिखा हुआ है बी नंबर ऑप्शन में, तो बी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन पूछा जा रहा है एक गोलीय दर्पण, एक गोलीय दर्पण की फोकस दूरी प्लस बीस सेंटीमीटर है तो यह गोल गोलीय दर्पण कैसा होगा? दोस्तों यहाँ पे जो है, यहाँ पे प्लस में दिया गया यानी कि पॉजिटिव दिया गया है, तो दोस्तों पॉजिटिव कौन सा लेंस का होता है? उत्तल दर्पण का होता है। कौन सा दर्पण का? उत्तल दर्पण का। अगला क्वेश्चन कहता है तालाब का जल कम गहरा दिखाई देने का कारण क्या है? दोस्तों प्रकाश का जल जो है कम गहरा दिखाई देने का कारण है, यह का कारण है अपवर्तन है। क्या है? अपवर्तन के कारण जो है कम गहरा जो है नजर आते रहता है। तो अगला क्वेश्चन क्या कहता है अवतल दर्पण की फोकस दूरी होती है। अवतल दर्पण की फोकस दूरी कैसी होती है दोस्तों? ऋणात्मक होती है। अवतल दर्पण की ऋणात्मक होती है और जो है समतल दर्पण, सॉरी दोस्तों उत्तल दर्पण की जो है धनात्मक होती है। ध्यान रखना है दोस्तों, यहाँ पे अवतल पूछा है, उत्तल भी पूछा जा सकता है। अगर उत्तल रहता तो धनात्मक हो जाती यहाँ पे, लेकिन अवतल पूछा है तो अवतल का दोस्तों ऋणात्मक हो जाएगा। आप लोग को बिल्कुल करेक्ट मार के आना और यह क्वेश्चन भी पूछने का चांसेस ज़्यादा है। किसी अवतल, किसी अवतल दर्पण की फोकस दूरी एफ और उसकी वक्रता त्रिज्या आर, तो निम्नांकित में कौन सा संबंध सही है? दोस्तों इनमें से कौन सा संबंध सही है? क्या हो जाएगा इसका सही उत्तर हो जाएगा आर बराबर टू एफ, बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा आर बराबर टू एफ। आप लोग दोस्तों पढ़े होइएगा।
अगला क्वेश्चन कहता है, कौन सी बीमारी श्वसन तंत्र से संबंधित है? तो दोस्तों कौन सा बीमारी श्वसन तंत्र से संबंधित है? निमोनिया। निमोनिया जो है श्वसन तंत्र को खराब करने लगता है, इसलिए जो है निमोनिया हो जाएगा। दोस्तों निमोनिया हो जाता है तो सांस लेने में तकलीफ होने लगती है। एंड्रोजन है, एंड्रोजन है दोस्तों, एंड्रोजन कौन सा हार्मोन है? दोस्तों यह जो है नर हार्मोन है। कौन सा हार्मोन है? नर हार्मोन है। रुधिर चाप नियंत्रित होता है, रुधिर चाप नियंत्रित होता है तो क्या आ, क्या करता है, कौन सा नियंत्रित होता है दोस्तों? यह नियंत्रित होता है एड्रिनल द्वारा। किसके द्वारा? एड्रिनल द्वारा। अगला क्वेश्चन पूछा जा रहा है, एक लिंगी पादप का उदाहरण है। एक लिंगी पादप का उदाहरण है। एक लिंगी पादप का उदाहरण क्या है? पपीता। पपीता जो है एक लिंगी का पादप का उदाहरण है। इसको जो है हम, यह जो है पपीता जो है दोबारा से नहीं उगाया जा सकता है। निम्न में कौन सा मादा जनन तंत्र का भाग नहीं होता है? दोस्तों मादा जनन तंत्र का भाग पूछा जा रहा है, शुक्रवाहिका नहीं होता है यहाँ पे पूछा जा रहा है, तो दोस्तों शुक्रवाहिका। अगला क्वेश्चन पूछा जा रहा है, द्विखंडन होता है। द्विखंडन किसमें होता है दोस्तों? द्विखंडन होता है दोस्तों पैरामीशियम, अमीबा और लिस्मानिया, इन तीनों में होता है। किसमें? पैरामीशियम रहेगा या अमीबा रहेगा या लेमिनिसिया रहेगा, तीनों में दोस्तों होता है, इसलिए इसका सही उत्तर हो जाएगा इनमें से सभी। टेस्टोस्टेरोन क्या लिखा हुआ है? टेस्टोस्टेरोन स्रावित होता है। किस, कहाँ से स्रावित होता है दोस्तों? यह स्रावित होता है वृषण से स्रावित होता है। कहाँ से? वृषण से। ध्यान रखना। अगला क्वेश्चन क्या कहता है, मानव मस्तिष्क का औसत भार क्या है? दोस्तों मानव मस्तिष्क का औसत भार, औसत भार पूछा जा रहा है और यह भी जो है बी बी ए क्वेश्चन है। कितना होता है दोस्तों? यह होता है वन पॉइंट फोर के जी। कितना के जी? वन पॉइंट फोर के जी, बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। इलेक्ट्रॉन पर आवेश होता है दोस्तों, इलेक्ट्रॉन का मान पूछा जा रहा है यहाँ पे क्या होता है, ध्यान रखना, इलेक्ट्रॉन का मान होता है one minus one point six into ten to the power minus nineteen coulomb, यानी कि क्या हो जाएगा वन पॉइंट एक पॉइंट छः गुने ten to the power minus nineteen coulomb हो जाएगा। बिल्कुल करेक्ट आंसर सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, खिलौनों में, खिलौने में किस सेल का उपयोग होता है? दोस्तों खिलौनों में कोई कौन सा सेल का उपयोग किया जाता है? दोस्तों इसमें सूखा सेल का उपयोग किया जाता है। कौन से सेल का? सूखा सेल का। अगला क्वेश्चन कहता है, कार्य करने की क्षमता को क्या कहते हैं? कार्य, कार्य करने की क्षमता को हम लोग ऊर्जा कहते हैं। ऊर्जा कहते हैं। क्या कहते हैं? कार्य करने की क्षमता को ऊर्जा कहते हैं। दोस्तों इसमें पूछा जा रहा है कौन सा विस्थापन अभिक्रिया का उदाहरण है? तो दोस्तों उदाहरण कौन सा है इसमें विस्थापन? दोस्तों F E plus C U S O four. दोस्तों इसका सही उत्तर सी हो जाएगा, is equal to F E S O four plus C U, यानी कि कॉपर। अगला क्वेश्चन कहता है सिल्वर क्लोराइड का रंग होता है। सिल्वर क्लोराइड का रंग कैसा होता है? दोस्तों सिल्वर क्लोराइड का रंग श्वेत होता है। कैसा होता है? श्वेत होता है। अगला क्वेश्चन कहता है निम्नलिखित में, निम्नलिखित में नवन लवण कौन है? लवण पूछा जा रहा है दोस्तों, इसमें से लवण कौन हो जाएगा? एन ए सी एल जो है लवण हो जाएगा। क्या हो जाएगा? एन ए सी एल जो है लवण हो जाएगा। अगला क्वेश्चन कह रहा है तृतीय तृतीया नीला थोथा का पूछा जा रहा है दोस्तों, याद रखना है तृतीया का जो है अनुसूत्र पूछा जा रहा है। तो नीला थोथा का सूत्र क्या होता है? C U S O four into five H two O. क्या हो जाएगा? C U S O four into five H two O, बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। और यह भी वी वी आई क्वेश्चन है।
उसके बाद प्लास्टर ऑफ पेरिस, तूतिया, यह सब जो है और जो है यह सब जो है बहुत ही मोस्ट इंपोर्टेंट होता है। गंधक की परमाणु संख्या है, गंधक की परमाणु संख्या कितनी होती है दोस्तों? गंधक की परमाणु संख्या सोलह होती है। कितनी होती है? सोलह होती है। अगला क्वेश्चन कहता है एक घोल नीले लिटमस पत्र को लाल कर देता है तो घोल का पीएच मान क्या हो सकता है? दोस्तों नीले लिटमस पत्र को लाल कर देता है तो इसका पीएच मान कितना हो जाएगा? दो हो जाएगा। कितना हो जाएगा? दो हो जाएगा। अगला क्वेश्चन कहता है बेंजीन का अनुसूत्र होता है, तो बेंजीन का अनुसूत्र क्या होता है? C H C six H six. क्या हो जाएगा? बेंजीन का सी सिक्स एच सिक्स, बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है एथिल, एथिल एल्कोहल का आईयूपीएसी नेम क्या है? एथिल एल्कोहल का आईयूपीएसी नेम क्या है दोस्तों? एथेनॉल, एथेनॉल कहते हैं। क्या कहते हैं हम लोग? उसे एथेनॉल कहते हैं। C N H two N निम्नलिखित में से किसका सामान्य सूत्र है? दोस्तों C N H two N किसको बोलते हैं हम लोग? एल्कीन। एल्कीन का सामान्य सूत्र C N H two N होता है। लोहे का परमाणु संख्या पूछा जा रहा है दोस्तों, बिल्कुल हल्का सवाल। लोहे का परमाणु संख्या जो है छब्बीस होता है और परमाणु संख्या आप लोग तीस तक जरूर रख लीजिएगा दोस्तों, तीस तक याद कर लीजिएगा। उसमें से दो से तीन क्वेश्चन आप लोग को जो है परमाणु संख्या से पूछा जाएगा। जैसे कि लोहा का पूछा गया, हो सकता है ऑक्सीजन का पूछा पूछ दिया जाए, हो सकता है सल्फर का कुछ का भी पूछा जा सकता है, लेकिन एक से लेकर तीस तक आप लोग जरूर याद कर लीजिएगा। स्टेनलेस स्टील में लोहा एवं कार्बन के अलावा अन्य तत्व तत्व कौन से रहते हैं? दोस्तों स्टेनलेस स्टील में कौन कौन से तत्व होते हैं? निकेल और क्रोमियम। लोहा और कार्बन के अलावा निकेल और क्रोमियम का उपयोग होता है। पीतल क्या है दोस्तों? पीतल क्या है? क्या है पीतल? पीतल पीतल जो है मिश्र धातु है। कौन से धातु है? मिश्र धातु, बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। निम्नांकित में यौगिक में अम्ल कौन है? दोस्तों अम्ल के बारे में पूछा जा रहा है तो अम्ल कौन सा है? H two S O four जो है यह जो है अम्ल है। अधातु के ऑक्साइड होते हैं। अधातु के ऑक्साइड कैसे होते हैं दोस्तों? अधातु के ऑक्साइड होते हैं, यह होते हैं अम्लीय होते हैं। कैसे होते हैं? अधातु के अम्लीय होते हैं। कार्बन क्या है दोस्तों? यहाँ पे पूछा जा रहा है कार्बन क्या हो जाएगा, तो कार्बन जो है बिल्कुल अधातु है। क्या है? कार्बन अधातु है। निम्नलिखित में कौन सा असंतृप्त हाइड्रोकार्बन है? असंतृप्त हाइड्रोकार्बन पूछा जा रहा है दोस्तों, तो क्या हो जाएगा? सही उत्तर इसका हो जाएगा C two H four. C two H four जो है यह जो है असंतृप्त है। क्या हो जाएगा? असंतृप्त है। यहाँ पे सी टू एच सिक्स अगर रहता सब संतृप्त रहता, लेकिन यहाँ पे जो है सी टू एच फोर है, इसलिए जो है यह असंतृप्त, असंतृप्त है। दोस्तों अगला क्वेश्चन कहता है एरोमेटिक, एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन है। एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन के बारे में पूछा जा रहा है दोस्तों, इसमें से जो है सी सिक्स एच सिक्स जो है यह जो है एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन है। सी सिक्स एच सिक्स बेंजीन का सूत्र है, ध्यान रखना है, बेंजीन का सूत्र है, यह जो है एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन है। निम्नलिखित में से कौन अक्रिय गैस है? अक्रिय गैस, गैस के बारे में पूछा जा रहा है दोस्तों, हीलियम जो है यह जो है अक्रिय गैस है। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन उपधातु है? उपधातु के बारे में पूछा जा रहा है, उपधातु कौन से है दोस्तों? एस बी हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, जो कि सिल्वर, सिल्वर होता है।
अगला क्वेश्चन कहता है पौधों में शोषण होता है, तो पौधों में शोषण किसके द्वारा कहाँ पे होता है दोस्तों? ध्यान देना, यह जो है जड़ में होता है, पत्तियों में और तना में, तीनों में होता है, इसलिए सही उत्तर हो जाएगा इनमें से सभी। स्वपोषी कौन है दोस्तों? स्वपोषी के बारे में पूछे जा रहा है, यानी कि खुद से पालने वाला, यानी कि उसको किसी की जरूरत नहीं रहती है दोस्तों, यह जो है खुद पे निर्भर रहती है, यानी कि हरे पौधे, हरे पौधे जो है यह स्वपोषी अंग होते हैं, बाद बाकी सारे दूसरे चीज़ पे निर्भर रहते हैं, लेकिन यह जो है हरे पौधे जो है वह खुद पे ही निर्भर रहते हैं। न्यूक्लियस शब्द किनके द्वारा दी गई? न्यूक्लियस शब्द किनके द्वारा दी गई दोस्तों? यह दी गई रॉबर्ट ब्राउन के द्वारा। किसके द्वारा? रॉबर्ट ब्राउन के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है पौधों में भोजन किस रूप में जमा होता है? पौधों में भोजन किस रूप में जमा होता है दोस्तों? यह होता है स्टार्च के रूप में। किसके रूप में? स्टार्च के रूप में। दोस्तों वीडियो बनाने में बहुत ही मेहनत लग रही है, आप लोग चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों में भी शेयर कर दीजिएगा, जिससे वो अभी पढ़ रहे तो थोड़ा कुछ एग्जाम में जो है बना के आ सकता है। प्रसिद्ध पुस्तक द माइक्रोग्राफिया किनके द्वारा लिखी गई है? यह किनके द्वारा लिखी गई है? रॉबर्ट हुक के द्वारा लिखी गई। किनके द्वारा? रॉबर्ट हुक के द्वारा। पौधों और पशुओं की कोशिकाओं का वैज्ञानिक अध्ययन क्या कहलाता है? पौधों और पशुओं की कोशिकाओं का वैज्ञानिक अध्ययन क्या कहलाता है दोस्तों? यह क्या कहलाता है? कोशिका विज्ञान कहलाता है। क्या कहलाता है? कोशिका विज्ञान, बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है मानव हृदय घिरा हुआ है, तो किससे घिरा हुआ है मानव हृदय दोस्तों? यह जो है पाराकार्डियम से घिरा हुआ है। किससे? पारा परिकार्डियम से घिरा हुआ है। बीजांड, बीजांड की ओर पराग नलिका की वृद्धि का कारण होता है, तो दोस्तों क्या होता है कारण? ध्यान देना है, यह कारण होता है कैमोट्रोपिज्म। क्या हो जाएगा? कैमोट्रोपिज्म, बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। और यह क्वेश्चन सब नहीं पूछे जाएंगे दोस्तों, इस क्वेश्चन सब पे आप लोग को ध्यान दे नहीं देना है, ऊपर वाले क्वेश्चन पे भी ध्यान नहीं देना है दोस्तों, यह क्वेश्चन नहीं पूछे जाएंगे, मैं अभी ही बता देता हूँ। मनुष्य में श्वेत रक्त कोशिकाओं की जीवन अवधि कितनी होती है दोस्तों? मनु मनुष्य में श्वेत रंग श्वेत रक्त कोशिकाओं की अवधि पूछा जा रहा है दोस्तों, यहाँ पे जो है बारह से बीस दिन होती है। कितने दिन होती है? बारह से लेकर बीस दिन तक होती है। पित्त रस कहाँ से स्रावित होता है? भी भी है क्वेश्चन आप लोग का जो है 99% चांस है जो है कल के एग्जाम में फर्स्ट सीटिंग या सेकंड सीटिंग में पूछा जाएगा। पित्त रस कहाँ से स्रावित होती है दोस्तों? पित्त रस होती है स्रावित यकृत से। कहाँ से? यकृत से होती है स्रावित। नेक्स्ट क्वेश्चन है इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रिक हीटर की कुंडली बनाने में किस पदार्थ का उपयोग किया जाता है? किसका उपयोग किया जाता है दोस्तों? नाइक्रोम का उपयोग किया जाता है। किनका उपयोग किया जाता है? नाइक्रोम का उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है एक यूनिट एक यूनिट विद्युत ऊर्जा का मान है दोस्तों, एक यूनिट बराबर पूछा जा रहा है तो एक यूनिट बराबर क्या हो जाएगा? Three point six into ten to the power six joule, तीन पॉइंट छः इंटू दस पर पावर सिक्स छः जूल हो जाएगा। बिल्कुल करेक्ट आंसर यानी कि हो जाएगा डी हो जाएगा। एक यूनिट बराबर पूछा जा रहा है, एक यूनिट इलेक्ट्रिकल एनर्जी।
किलो वाट पर घंटा, किलो वाट पर घंटा, के वा के डब्ल्यू पर आवर पूछा जा रहा है दोस्तों। किसका जो है इकाई है, किसका इकाई है दोस्तों, ध्यान रखना यह जो है शक्ति की इकाई है। किसकी इकाई है? शक्ति की इकाई है। किसकी? पावर की। विद्युत फ्यूज, विद्युत विद्युत धारा के किस सिद्धांत पर कार्य करता है दोस्तों? यह किस सिद्धांत पर कार्य करता है? ऊष्मीय सिद्धांत पर कार्य करता है। कौन से सिद्धांत पे? ऊष्मीय सिद्धांत पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वोल्ट मीटर को विद्युत परिपथ में किस क्रम में जोड़ा जोड़ा जाता है दोस्तों? वोल्ट मीटर को किस क्रम में जोड़ा जाता है? वोल्ट मीटर को जोड़ा जाता है समांतर क्रम में। और जो आमीटर को, अगर आमीटर यहाँ पे पूछा जाता है तो उसको श्रेणी क्रम में जोड़ा जाता है, और यहाँ पे वोल्ट मीटर पूछा जा रहा है तो वोल्ट मीटर हो जाएगा समांतर क्रम में। दोस्तों ध्यान देना है। और यहाँ पे अगर आमीटर रहता तो श्रेणी क्रम हो जाता है, बट यहाँ पे वोल्ट मीटर है समांतर क्रम हो जाएगा, और नाइन्टी नाइन परसेंट चांस है पूछने का। विद्युत परिपथ में दो बिंदुओं के बीच विभवांतर मापने के लिए प्रयुक्त होता है। कौन सा क्या प्रयुक्त होता है दोस्तों? यह जो है इसमें कौन क्या प्रयुक्त होता है दोस्तों? वोल्ट मीटर, वोल्ट मीटर प्रयुक्त होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन है जल विद्युत, जल विद्युत संयंत्र किस ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में रूपांतरित करता है? तो दोस्तों यह जो है स्थितिज ऊर्जा को जो है जल ऊर्जा में जो है सॉरी विद्युत ऊर्जा में रूपांतरित करता है। डी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। विद्युत बल्ब में कौन सी गैस भरी रहती है? VVI question, most VVI question दोस्तों कौन सी गैस भरी रहती है? इसमें जो है निष्क्रिय गैस भरी रहती है। कौन सी गैस? निष्क्रिय गैस। और हमारा आज का अस्सी क्वेश्चन खत्म हो चुका है। कल के वीडियो देखने के लिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अगला आंसर की देखने के लिए दोस्तों आप लोग इस नंबर पे जो है फिर से लास्ट में मैं विनती करके जा रहा हूँ, इस नंबर पे जो है आप लोग जैसे ही एग्जाम दे के आते हैं निकलते हैं, आप लोग इस नंबर पे है जो है क्वेश्चन जरूर भेज दिया कीजिएगा, जिससे क्या होगा मैं तुरंत आंसर की बना दूंगा दोस्तों। और नेक्स्ट वीडियो देखने के लिए आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। अच्छा से एग्जाम दीजिए, गुड लक, जय हिंद जय भारत।